देश को आजादी मिली कैसे मिली? देश को आजादी तालियां बजाने से नहीं मिली।
मीठा नहीं हुआ तब? मीठा नहीं हुआ तो? अच्छा वापसी तो है नहीं इसकी।
सीखे अब। अब कुछ करने की आवश्यकता है, अपनी ताकत का एहसास कराने की आवश्यकता है।
uttar pradesh विधानसभा चुनाव से पहले वहाँ पर राजनीतिक पार्टियों ने अपने अपने पत्ते खोलने शुरू कर दिए हैं। विधानसभा चुनाव से पहले सुहेलदेव भारतीय समाजवादी पार्टी के अध्यक्ष और पूर्व मंत्री ओमप्रकाश राजभर ने एक बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने जिला पंचायत अध्यक्ष के चुनाव में समाजवादी पार्टी को समर्थन देने की बात कही है। राजभर ने कहा है कि भाजपा को सत्ता से रोकने के लिए किसी से भी समझौता कर लेंगे। बड़ी बात यही है, जैसे आपको याद होगा बिहार में भी इसी तरीके की चीज़ों को अपनाया गया, बंगाल में भी राजभर और ओवैसी दूर रहे, उसमें फ़ायदा हुआ ममता बनर्जी को। यह भी दावा किया है राजभर ने कि प्रदेश के कई जिलों में सुभासपा के जिला पंचायत सदस्य ही जीत की पटकथा लिखेंगे। वो वाराणसी के एक निजी कार्यक्रम में इस बात को कह करके गए, लेकिन उसके बाद से uttar pradesh की राजनीति में उथल पुथल मची हुई है। बात हो रही है ओवैसी की, जो हैदराबाद वाले साहब हैं, उनको क्या अब फ़ायदा होगा अगर अखिलेश यादव की पार्टी समाजवादी पार्टी के साथ सुहेलदेव राजभर पार्टी जाती है तो क्या उसका नुकसान ओवैसी को उठाना पड़ेगा? क्योंकि ओवैसी लगातार सुहेलदेव राजभर पार्टी के साथ uttar pradesh में घूम रहे थे। उनका चर्चा, उनकी बातें यही थी कि सुहेलदेव राजभर पार्टी के साथ मिलकर के चुनाव लड़ेंगे, लेकिन अगर उनका ये कहना है कि भाजपा को रोकने के लिए राजभर किसी भी दल के साथ मिल सकते हैं, तो ऐसे में ओवैसी को बहुत बड़ा नुकसान ये माना जा रहा है। राजनीतिक तौर पर जैसे देखा जाए, पिछले विधानसभा चुनाव में भाजपा के साथ मैदान में उतरे ओमप्रकाश राजभर को योगी मंत्रिमंडल में कैबिनेट मंत्री बनाया गया था। इससे ही इनकी अहमियत का अंदाज़ा लगाया जा सकता है। चार विधायकों के साथ की पार्टी के मंत्री को, नेता को कैबिनेट मंत्री बनाया गया। वहीं अब अनुप्रिया पटेल की पार्टी के नेताओं को कोई, कोई तवज्जो न दे जाने की बात ये समझ में आ रही है कि इनकी पार्टी और इनका कितना बड़ा वजूद रहा होगा। योगी से विवादों के बाद ओम प्रकाश को मंत्रिमंडल से बर्खास्त कर दिया गया। अगले विधानसभा चुनाव के लिए ओम प्रकाश राजभर ने ओवैसी की पार्टी समेत दस दलों के साथ भागीदारी संकल्प मोर्चा भी बना लिया है। इसको क्या कहा जाए, अभी इसका कोई भी कोई ना टेस्ट हुआ है, ना कोई परीक्षण हुआ है, ना कोई किसी चुनाव में दल मिलकर के चुनाव लड़े हैं, लेकिन यह भागीदारी संकल्प जो बना हुआ है इसका असर दिखाई देने लगा है। ओम प्रकाश ने एक बार फिर दोहराया है कि ओवैसी, कृष्णा पटेल, बाबू सिंह कुशवाहा की पार्टी समेत दस संगठनों वाले भागीदारी संकल्प मोर्चा से मिलकर के चुनाव लड़ेंगे, लेकिन यह मोर्चा कितना बड़ा है, कितना देर तक चलेगा, इसकी कोई भी चर्चा नहीं है। समाजवादी पार्टी के नेताओं की बात अगर माने, सूत्र जो वहां बता रहे हैं कि आने वाले दिनों में पूर्वांचल में ओमप्रकाश राजभर के साथ मिलकर के समाजवादी पार्टी चुनाव लड़ना चाहती है, क्योंकि राजभर uttar pradesh के नहीं बल्कि पूर्वांचल के इक्कीस जिलों की लगभग पचास विधानसभा सीटों पर सीधे प्रभाव डालते हैं, जिसका उन्होंने जिक्र भी किया है। बलिया, गाजीपुर, मऊ, बनारस, जौनपुर, देवरिया, इन जिलों में इनकी काफ़ी पकड़ है। हर विधानसभा सीट पर ओवैसी और राजभर का अपना एक बड़ा गेम चेंजिंग का मामला रहेगा, लेकिन ओवैसी अगर राजभर से दूर होते हैं तो नुकसान भी उन्हें उठाना पड़ेगा। ये सारी बातें अभी भविष्य की गर्त में हैं, क्योंकि अभी मसला साफ नहीं हुआ। अभी लड़ाई है जिला पंचायत अध्यक्ष की, जिसमें ओम प्रकाश राजभर ने अखिलेश यादव की पार्टी को समर्थन दे दिया है। इससे समाजवादी पार्टी की जो अंदर जो कार्यकारिणी है, समाजवादी पार्टी के जो लोग हैं, उनके मन में उत्साह देखा जा रहा है, क्योंकि बड़ी संख्या में राजभर की पार्टी ने, जैसे बलिया में सबसे बड़ी पार्टी के रूप में राजभर की पार्टी सामने आई है, जहां भाजपा, समाजवादी पार्टी और बसपा भी बहुत पीछे रह गई है। ऐसे में जब यह चर्चा हो रही हो कि सपा के साथ पूर्वांचल में कौन दिखेगा, तो राजभर ने अपने संकेत दे दिए हैं। अब आने वाले दिनों में इसके परिणाम देखने को मिलेंगे, लेकिन लगातार देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।